प्रणाम दोस्तों, आज का सुविचार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, जो लोग चैनल पर नए है, क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें, जैश्री विश्नु, आज हम एकादशी व्रत के बारे में जानेंगे, हिंदू कैलेंडर के अ पूर्णिमा और अमावस्या के बाद हर ग्यारहवें दिन को एकादशी कहा जाता है, हर माह को क्रिशन पक्ष और शुकल पक्ष में विभाजित किया गया है, और प्रतेक पक्ष में एक एकादशी होती है, पूर्णिमा के बाद ग्यारहवें दिन को क्रिशन पक्ष की एका प्रतेक एकाद्शी एक अलग उद्देश को पूरा करती है, हाला कि इस दिन को अत्यन्त शुभ माना जाता है। उन्हें सात्विक भोजन करना चाहिए और एकाद्शी व्रत कथा सुननी चाहिए। तथा दूसरे बुरे कामों में अपने पिता का धन नश्ट किया करता था। सदैव ही देवता, बाहमन, वैश्नवों की निंदा किया करता था। जब राजा को अपने बड़े पुत्र के ऐसे कुकर्मों का पता चला तो उन्होंने उसे अपने राजे से निकाल दिया। तब वह विचारने लगा की कहा जाओ, क्या करो। अंत में उसने चोरी करने का निश्टे किया। दिन में वह वन में रहता और रातरी को अपने पिता की नगरी में चोरी करता तथा प्रजा को तंग करने और उन्हें मारने का कुकर्म करता। कुछ समय पश्चात सारी नगरी भैभीत हो गई वह वन में रहकर पशु आदी को मार कर खाने लगा नागरिक और राजे के कर्मचारी उसे पकर लेते किंतु राजा के भैसे छोड़ देते वन में एक अतिप्राचीन विशाल पीपल का व्रिक्ष था लोग उसकी भगवान के समान पूजा करते थे उसी व्रिक्ष के नीचे वह महापापी लुमपक रहा करता था इस वन को लोग देवताओं की क्रीरास्थली मानते थे कुछ समय पश्चात पौशक्रिशन पक्ष की दश्मी के दिन वह वस्त्रहीन होने के कारण शीत के चलते सारी रात्री सो नहीं सका उसके हाथ पेर अकर गए सूर्योदे होते होते वह मूर्चित हो गया दूसरे दिन एकाद्शी को मध्यान के समय सूरे की गर्मी पाकर उसकी मूर्चा दूर हुई गिरता परता वह भोजन की तलाश में निकला पशों को मारने में वह समर्थ नहीं था अत पेडों के नीचे गिर हुए फल उठा कर वापस उसी पीपल व्रिक्ष के नीचे आ गया उस समय तक भगवान सूरे अस्थ हो चुके थे व्रिक्ष के नीचे फल रख कर कहने लगा है भगवन अब आपके ही अरपन है ये फल आप ही त्रिप्थ हो जाए उस रातरी को दूख खके कारण रातरी को भी नीचे नहीं आई उसके इस उपवास और जागरन से भगवान अत्यंत प्रसन हो गए और उसके सारे पाप नश्ठ हो गए दूसरे दिन प्रात एक अति सुंदर घोड़ा अनेक सुंदर वस्तों से सजा हुआ उसके सामने आकर खड़ा हो गया उसी समय आकाशवानी हुई की है राजपुत्र श्रीना रायन की कृपा से तेरे पाप नश्ठ हो गए है अब तु अपने पिता के पास जाकर राजे प् कर ऐसी वानी सुनकर वह अत्यंत प्रसन हुआ और दिवेवस्त्र धारन करके भगवान आपकी जय हो कहकर अपने पिता के पास गया उसके पिता ने प्रसन होकर उसे समस्त राजे का भार सौंप दिया और स्वयमवन के रास्ते चल दिये अब लुंपक शास्त्रा नुसार र पस्या करने चला गया और अंत समय में वैकुंट को प्राप्थ हुआ अध जो मनुष्य इस परम पवित्र सफला एकाजशी का वरत करता है उसे अंत में मुक्ती मिलती है जो नहीं करते वे पूंच और सींगों से रहित पशूं के समान है इस सफला एकाजशी के महात्मे को परने से अत्वा श्रवन करने से मनुष्य को अश्वमेद यग्य का फल मिलता है